आयोध्या में राम लला के आगमन की घडियान नदीक आ गई है मैं हूँ आपके साथ आशीश प्रमोध गूसौमी तेकि सदियों के इंतिजार अगले कुछ घंटों में समाप्त होने वाला है आपको बता दे कि आयोध्या तयार है कारुश्योकों के संघर्ष का परिणाम कल आयोध्या में दिखाई देगा जब अब दिव राम मंदिर में भगवान श्री राम लला की प्राण प्रतिश्टा होगी कल के आयोध्या दुलहन सी सजच गई हर एक तस्वीर आपको दिखाएंगे मौजुद अस्ति आपको दिखाएंगे किस प्रकार का माहौल बना हुआ गर बैटे आपको आयोध्या पहुचा देंगे आज हम बस बने रहीं हैं आगले आदे गन्टे आप निया की नजरी आउद्य पटीकी हुई है, मिह क्ल क्या क्या होगा, मैं मंदिर कैसा तैयारिया कैसी, सुरक्षा कैसी, हर एक चीज हम आपको दिखाएंगे, हम आपको ग् दिखता है जरा आप देख लिजे मेरे पीछे ये जो आप देख रहें राम मंदिर है कैसा ग्राफिक्स के माद्यम से हम आपको दिखाने का प्रियास कर रहे हैं राम मंदिर जो बना है उसकी चोड़ाई कितनी हैं 235 फीट आप देख रहे हैं लंबाई के अगर बात करें तो 360 तो साट फीट लंबाई जो है वो अयोधिया में भब राम लला की मंदिर की है शेत्र फल अगर बात करें तो दो दश्मलों साथ एकड में ये पूरा शेत्र जो है वो फैला हुआ है आप देख सकते पीछे पूरी आयोधिया आपको नजर आ रही है और ग्राफिस्क माद्यम स कैसा है राम मंदिर वो जी राजस्थान आपको घर बैठे दिखा रहा है देख लीजिए प्रभेश किस प्रकार का है बत्ती सीडिया होंगी जब कल प्रधान मंत्री पहुंचेंगे तो इन बत्ती सीडियों को चर्टे हुए उपर वो जाएंगे 44 दर्वाजे जो है वो आपको बतायेंगे किस प्रकार करेंगे फिलाल आपके फवराम मंदिर का बहरी आवर्ण कैसा है उचाई चोडाई इसीडिया कितनी प्रवेश दॉार कितने ये हर एक चीज़ आपको इस ग्राफिक के माध्यम से जी राजस्थान दिखा रहा है आप देख सकते हैं आयोधिया आयोधिया और आयोधिया में भगवान राम का भव और दिव मंदिर बनकर है तयार और घजब का नजारा आप कहें तो गलत नहीं होगा क्योंकि जहां जहां तक आपकी नजर जाएगी वहाँ वहाँ तक बस आपको महौल बना नजर आएगा पूरे आयोधिया का दरसल सजा दिया गया है फूल के फूल आए है और पूरे के पूरे मंदिर में जो है फूलों की बारिश हो रही है आपकल तमाम वीवी आइपीस पहुंचेंगे साती साथ में वो तमाम कार सेवक पहुंचेंगे जो प्रतेक्ष दर्शी है 1990 में चली गोलियों की गवाही जो देते हैं टीवी दर टीवी वो पहुंचेंगे गवरवानबित कर देने वाला लमहा हम सब के लिए क्योंकि हमारे रामलला पधार रहे हैं कल गजब की तश्वीरे रामलला प्राण प्रतिश्ठा आखिर कैसी अब ये जो आप अपने स्क्रीन पर देखने ग्राफिक्स जरा वो समझ लीजिए क्योंकि सुरक्षा वेवस्था चाक चौबंद है पूरी आयोध्या अभे दिक्किले में तबदील हो गई है ग्राफिक्स जो बटालियंस है उनको आयोध्या में तैनात किया गया है आपकी टीवी स्क्रीन पर जो आप देख रहे हैं ग्राफिक्स के माद्यम से जरा समझ जीए देखिए क्योंकि पूरे देश से सुरक्षा वेवस्था यहां पर भेज दी गई है चाउनी में तबदील है पूरी आ आयोध्या इस वक्त नजर आ रहा है इस ग्राफिक्स के माद्यम से आपको दिखाने का बस यह प्रयास ताकि आप समझ पाएं किस प्रकार से सुरक्षा वेवस्था आयोध्या में की गई है क्योंकि पूरे देश की निगाएं है राष्टी यह पर्भ का महौद सुरक्षा वेवस्था आला दर्जे की आपने देखे लेकिन एकुप्मेंट्स क्या है किस प्रकार से सुरक्षा वेवस्था रहेगी अब इस ग्राफिक्स के माद्यम से आप देखिए समझेए सिसी टीवी कैमरे कितने लगाए गए हैं ड्रोन से निगरानी किस प्रकार से होगी कितने संख्या इनकी रहने वाली है ड्रोन कैमरे कितने हैं यह तमाम चीज़े जवान कितने तैनात हैं वो जड़ा समझ लिजए आकड़ों के माद्यम से हम आपको दिखाने के प्रयास कर सिसी टीवी कैमरे से लेकर हर एक पहलू को ध्यान में रखा गया है क्योंकि दिन बड़ा है पुझे दुनिया की निगाए है सुरक्षा व्यवस्ता आला दर्जे के होनी चाहिए योगी आधितनात से लेकर प्रधान मंत्री मोधी सरसंग चालक तमाम बड़े गणमान वीवी आईपी मुवेंट कल दिखाई देंगे और पूरी भौगली के स्थिति इस वक्ता है उद्या की बदली बदली आपको नजर आ रही है बारी लोगों का प्रवेश आज से रोग मंदिर कैसा है आपने देखा सुरक्षा बिवस्ता कैसी है आपने देखी किस प्रकार से सुरक्षा हो रही है यह हमने आपको दिखाए लेकिन अब आपको दिखाते हैं सबसे महतबूर विशिश अतिति में सबसे पहले आप देख सकते हैं नरेंद्र मोधी देश के प्रधान मंत्री ये पहुचेंगे मुहन भागवत आरसे सरसंग चालक ये मौजोज रहेंगे प्राण प्रतिश्था के साक्षी बनने जारे उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आधितना के साक्षी बनेंगे राजिनितिस देखिए नियाइपालिका देख लिजिए डिवाई चंद्रचूर्ण मुख्य नयाधिश रंजन गो गई ततकालीन मुख्य नयाधिश जोनों ने फैसला सुनाया था बड़ी चीज़ ये देखिए कि से बोब्रे को भी बुलाया गया है ये पूरा पैनल है जब 2019 में फैसला आया था कि यहाँ पर भवे राम मंदिर बनेगा ये सब कुछ बगवान राम लला का है और उसके बाद ये हो पाया कि वहाँ पर मंदिर बना अशोक बुशन को आप देख रहे पूर मने आया धीश व भी आपको बता दें कल आयोध्या में जो नया एकोर्ट बना वहाँ पर तमिलनाडू से रजनी कांट भी पहुंचेंगे ये वो तमाम नाम जो कल आयोध्या के शानों शौकत में जाफ़ा करेंगे अक्षर कुमार ये वो नाम इनको बुलाया गया आजे देवगान अलु अ साउथ के बड़े स्टार साथी साथ में मौनलाल ये तमाम नाम साउथ से लेकर बॉलिवूर्ट से लेकर टॉलिवूर्ट तक तवाम नाम वहाँ पर आपको नजर आजेंगे कला साहित से संद्प्रकाश दिवेदी जी एक जाने माने लेखक निर्देशक ये पहुंच रहे मनोज मॉन्तिशिर गितकार ये पहले साउध्या में मौजूद है कल आपको ये वहाँ पर नजर आएंगे मानोज मॉन्तिशिर इनको भी हाँ पर बुलाया गया है सचिन तेंदुलकर, मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर भी खेल जगत से बड़ा नाम ये पहुंचें शासद में रोजेश हमा हैं और प्रहँ चुप द 있는 लिए बीकल पहुचेंगे भाटेज टीम की पूर्व कप्तान इनको भी बुलाया गया है महीला क्रिकेट टीम की बिदखाली राज यहां पर मौजूद रहेंगी प्राइप प्रतिष्टा का जो निमंतर दिया गया है उद्योग पती मुकेश अम्बानी उद्योग जगत से मुकेश अम्बानी का नाम हम आपको दिखा रहे हैं ये भी पहुचेंगे प्राइप प्रतिष्टा के कारकरम में वी वी आपी मुमेंट कल सुबास से शुरू हो जाएगा क्योंकि साले दर्श बजेक बाद एंट्री बैन हो जाएगी कुमार मंगलम बिला उद्योग जगत के बिला ग्रूप के बड़ा नाम कुमार मंगलम बिला पहुचेंगे अजे पीरमल भी पहुचेंगे पीरमल फिनन्स के अजे पीरमल पहुचेंगे उद्योग जगत से देखा जातू ये तमाम वी वी आपी मुमेंट कल आपको आध्या में नज़र आएंगे एंट चंदर शेखर भी पहुचेंगे प्रधान मंतीर नरेज मोधी के तस्वीर एक बाद फिर से आपके सामने लगातान अनुस्ठान पे है तमिलाडू में आच थे कल आध्या में होगे और एक भब आयोजन के साक्षी बनेंगे किस परकार से क्या चीज रहेंगी हमने आपको दिखाया वी बी आईपी मुमेंट क्या रहेगा कौनकों से बड़े मेमान जो है वो पहुँच रहे है उसके बारे में हमने आपको बताया लेकिन अब आपको ड्रोन ग्राफिक्स के माध्यम से दिखाते है कि कल प्राण पतिष्ठा के दिन क्या-क्या आयोजन होगा क्या होगा समिरी हो हम आपको बताते है प्रणापतर्श्चा के वक्त किस प्रकार से गर्बगिरे में क्या करकरम होंगे वह हम आपको दिखाने प्रयास करें लेकर इस वक्त जो आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कल आयोजंज होगा वो अलग-अलग राज्यों से वादी अंतर आये हैं कश्वीर से लेकर कन्या कुमारी तक उनको आपर बजाया जाएगा प्रधान मंतरी मोदिस कारकर में मौजूद रहेंगे मंगल ध्वनी बजेगी समय होगा सुबा 10 बजे का अलग-अलग राज्यों के वादी अंतर आये हैं चतिसगर से कोई अंतर आया है तो तमिल्लाडु से कोई पंजाब से कुछ तो उत्तर प्रदेश से कुछ राजस्थान से कुछ राम मंदिर में मंगल ध्वनी जब बजेगी तो वो हम आपको दिखाने का प्रयास इस ड्रोन ग्राफिक्स के माध्यम से करने का कोशिश कर रहे हैं ताकि आप समझ पाएं कि कल का योजन कितना दिव, कितना भब और कितना अलोग की खोने जा रहा है सिलसले बाद तमाम ग्राफिक्स हम आपको दिखा रहे हैं ताकि आप समझ पाएं कल अयोध्या कैसी नजर आने वाली है अब आपको दिखाते हैं कि प्रान प्रतिस्था जब होगी उस वक्त गर्वगिरी में कौन-कौन लोग मौजूद होंगे कौन कौन वाग इशाली लोग प्रदान मंतरी मोधी मौजूद रहेंगे जो आखों से पट्थी हटाएंगे बगवान-राम कि योगी आजितनात मुख्य मंतरी उत्तर प्रदेश की यह मौजूद रहेंगे में राजिपाल रहेंगी आनंधी पठेल फ्रदेश की गर्व गिरम साथी साथ में सर्संग चालक मौन भागवत इस कारिकरम में मौझूद रहेंगे जब ग्रवुल्व में प्राहर प्रत्था कारिकरम होगा आचार सतेंद्र दास मुख्य पुजारी है राम लला के यह भी साक्षी बनेंगे इस अविस्मर्णी है पलके जब पुरी दुनिया देखेगी कि किस प्रकार से 500 वर्षों का इंतजार हिंदुस्तान में समाप्त हुआ राम राज का अगमन कल से अध्या में और प्रभू श्री राम की वापसी अध्या में आप देख सकते हैं यह वो नाम जो डूंड ग्राफिक से माद्यां समें आपको दिखा रहे हैं मुहन भागवत यह वो तमाम नाम है जो आपको शिलान्यास वाले दिन भी नज़र आये थे झालओ लाचछ लाच से जो आपको अरणी नाम खड़ झालओ वो तमाम झालओ लाब लाचा रहे हैं मूँ टिला प्राफिक ट्रेज़र प्री अध्या मुह झालओ यह झालओ बनान्यास यह झालओ यह हैं झालओश